जहां स्कूल एंड कॉलेजेस बंद हैं कॉन्टैक्ट क्लासेस के लिए, वहीं M.A Stadium में छोटे छोटे बच्चों को बुलाया जा रहा है प्रैक्टिस के लिए। और आप साफ देख सकते हैं, मैक्सिमम बच्चे इनमें से 18 साल से छोटी उम्र के हैं। क्या इन्हें कोरोना नहीं हो सकता? अगर इन बच्चों को कुछ होता है या कोई इनमें से कोविड पॉजिटिव आता है तो उसका ज़िम्मेवार कौन होगा? क्या Jammu Kashmir state sports council के हायर ऑफिशियल्स इसकी ज़िम्मेवारी लेंगे? First wave and second wave हद से ज़्यादा तबाही मचा चुकी है एंड थर्ड वेव के बारे में साइंटिस्ट ने चेतावनी दे दी है। इसके चलते छोटे बच्चों को प्रैक्टिस पर बुलाना और उनकी लाइफ को ख़तरे में डालना क्या सही है? सोर्सेज ने बताया कि कोचेस को हायर ऑफिशियल्स द्वारा वर्बली बोला गया है कि आप बच्चों को बुलाओ एंड प्रैक्टिस करवाओ। एंड वहीं पेरेंट्स का कोचेस को कहना है कि हम आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर अपने बच्चे भेज रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैक्सिमम बच्चे इनमें से 18 साल से छोटे हैं और 18 साल से नीचे वालों के लिए अभी वैक्सीनेशन आई नहीं है, जिससे ये छोटे बच्चे इस वक्त कोरोना से संक्रमित हो सकते हैं और हाई रिस्क पर हैं। कोचेस का कहना ये है कि हम भी क्या करें, हम मजबूर हैं। ऊपर से ऑर्डर है बच्चों को बुलाने के, लेकिन अगर बच्चों को कुछ हुआ तो पेरेंट्स तो हमें ही पूछेंगे और एडमिनिस्ट्रेशन से कोई सवाल नहीं करेगा। अगर इन बच्चों में से एक भी बच्चा संक्रमित हुआ तो वो आप समझ सकते हैं कितनों को और करेगा। अगर स्कूल बंद है, Tution Centres band hai For Contact classes के लिए, तो ये छोटे छोटे बच्चों की लाइफ रिस्क पर क्यों डाली जा रही है? Jammu Kashmir state sports council से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इन बच्चों की, कोचेस की और बच्चों के पेरेंट्स की लाइफ रिस्क पर मत डालें। आगे पूरी लाइफ पड़ी है सीखने के लिए और अच्छा प्लेयर बनने के लिए।